हेलो प्यारे साथियों, स्वागत है आज के इस नए वीडियो पे। तो अगर आपने सहारा में पैसा निवेश किया था और आपका पैसा नहीं मिल रहा है तो उसके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें मैं पूरी जानकारी देने वाला हूँ, जो कि सरकार की अपडेट है कि कैसे आप अपना पैसा पा सकते हो, जो कि पिछले काफ़ी दिनों से आप संघर्ष झेल रहे हो। sahara india में जिन निवेशकों का पैसा फंस चुका है, उनके दिलो दिमाग पर बस यही चल रहा है कि उनका पैसा कंपनी से कब वापस होगा। जैसा कि रिपोर्ट्स के मुताबिक यहाँ पर देख सकते हैं, पूरे मामले में sahara india परिवार का बिहार के साथ ही लेके पूरे भारत में कई राज्यों में मुकदमा दर्ज है। ऐसे में बिहार की राजधानी पटना में sahara इंडिया ग्रुप के एक मुकदमा दर्ज हुआ, जिसमें कंपनी पर पैसा दुगना करने का आरोप लगा। आपको बता दें कि पैसा निकासी जब समय सीमा पूरा हो गया, उसके बाद भी कंपनी अपने निवेशकों को पूरा पैसा नहीं लौटा रही है। आपको बता दें कि ऐसे बिहार के साथ ही नहीं पूरे देश में मुकदमा दर्ज हो चुका है, साथ ही कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन भी हो रहा है। आइए जानते हैं कि रिपोर्ट्स के मुताबिक क्या कुछ होने वाला है आप लोगों के साथ। ताज़ा मामला जो पटना के फुलवारी शरीफ है, जहां पर निवेशकों ने कंपनी के खिलाफ मुकदमा दायर किया है। बता दें आपको कि करीब 30 करोड़ रुपए इन लोगों की कंपनी में जमा किए गए हैं, लेकिन कंपनी की तरफ से एक भी रुपया इन्हें लौटाया नहीं गया है। ऐसे में तंग आकर निवेशकों ने फुलवारी शरीफ थाना में शिकायत दर्ज किया। इस दौरान बहुत संख्या में लोग वहां पर उपस्थित थे और निवेशकों ने अपनी कंपनी के मालिक सुब्रत राय, पीपुल कुमार केसरी और साथ में कविंद्र कुमार के ऊपर मुकदमा दर्ज किया। बताया जा रहा है कि 30 करोड़ से भी अधिक की राशि कंपनी के पास जमा है, लेकिन कंपनी लौटा नहीं रही है। इन निवेशकों का कंपनी के पास पिछले 10 साल से पैसा फंसा हुआ है, लेकिन कंपनी के पास से पैसा निकल नहीं रहा है। sahara india लोगों की अपनी कड़ी मेहनत और अपने जीवन के एक बड़े हिस्सा भविष्य को ध्यान में रखते हुए जमा किया था, ताकि बाद में समय पे उन्हें ये पैसा मिल सके और उसका ये फायदा ले सके। उन्हें क्या पता था कि जिस कंपनी के पास वो अपना पैसा जमा कर रहे हैं वो फ्रॉड है, जो कि पैसा हमसे ले रही है लेकिन वापस करेगी कि नहीं, इस बात की पुष्टि नहीं थी। लेकिन यहाँ पर मुद्दे की बात ये आती है, क्या आपका पैसा मिलेगा या फिर कैसे मिलेगा, उसी के बारे में ये वीडियो आपके सामने लाया गया है। तो आइए अब समझते हैं कि पूरा मामला क्या है, फंसा कैसे है। इस पूरे प्रकरण में शुरुआती होते ही साल 2009 से 10 में जब सेबी का सहारा खिलाफ में शिकायतें मिली, तो जिसमें यह बताया गया कि सहारा गलत तरीके से आम लोगों से पैसे लूट रही है, यानी कि पैसा जमा करा रही है। इन शिकायतों के बाद सेबी ने एक्शन लेना शुरू किया और सेबी के जांच में ये सही आया गया। तो वहीं पर दोनों कंपनियों के खिलाफ जांच शुरुआती से हो गई और इस दौरान सेबी के जो हाथ उसमें लगे उनमें करीब ढाई हजार करोड़ रुपए निवेश थे, जिसमें से दो हजार सॉरी चौबीस हज़ार करोड़ रुपए जमा किए जा चुके थे और ऐसे में सेबी ने इन दोनों कंपनियों के पैसे को अपने साफ मना कर दिया। अब यहाँ पर बात आती है कि ये पैसा कब मिलेगा, तो यहाँ पर सुब्रत राय ने मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज हुआ और इसके साथ ही सहारा की पूरी टीम में जो मामले थे वो फंस गए और इस दौरान सेबी के निवेशकों को ही पता नहीं लग पाया और जब सहारा समूह की कंपनी भुगतान करने में विफल हो गई तो सुब्रत राय को जेल जाना पड़ा। हालांकि बाद में सहारा ने सेबी पर आरोप लगाते हुए कहा कि उसके निवेशकों के पच्चीस हजार करोड़ रखने का आरोप लगाया गया है। अप्रैल 2018 से ही सेबी ने कहा था कि जुलाई 2018 के बाद किसी दावे पर विचार नहीं करेगी। ऐसे में सहारा आरोप लगा रही है कि हमारा पैसा सेबी के पास है और सेबी बता रही है कि इनका कोई हमारे पास पैसा नहीं है। अब यहाँ पर मुद्दा निकल कर आता है सरकार की। हालांकि सरकार ने दोनों लोगों से जवाब मांगा है और पैसे आपके जाएंगे नहीं क्योंकि सुब्रत राय सरकार के हिरासत में है। थोड़ा सा समय लग सकता है बट आपके पैसे ज़रूर मिलेंगे। और रही बात पैसे पाने के लिए सबसे अच्छा तरीका है, आपको मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया था उसमें टोल फ्री नंबर दिया है, उस टोल फ्री नंबर पे आप बात कर सकते हैं और अपने एजेंट जिसको आपने पैसा जमा किया था उससे बात करके अपनी बातें अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करवाइए, क्योंकि कहीं-कहीं पैसे मिलने शुरू हो गए हैं तो आपके भी पैसे मिलेंगे। वक्त हालांकि लग रहा है। तो जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब करके। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।